ओम शांति। आज 1 मई 2023 है। आज पहली तारीख। सच्ची सेवाधारी क्या है, इस बात पर आज का Slogan है। तो सच्ची सेवाधारी की निशानी क्या है, आइए आज के Slogan के द्वारा जानते हैं। मास्टर ज्ञान सूर्य बन सर्व को ज्ञान की लाइट माइट देने वाले ही सच्चे सेवाधारी है। भक्ति मार्ग में भक्तजन सूर्य की पूजा करते हैं। ये मानते हैं कि सूर्य सारे सृष्टि का आधार है, सूर्य देने वाला दाता देवता है। इसलिए वे सवेरे सवेरे उठते ही बड़े प्यार से सूर्य को जल चढ़ाकर सूर्य की पूजा करते हैं, नमन करते हैं। शिव बाबा ज्ञान का सूर्य है जो संपूर्ण सृष्टि का आधार है और उद्धार करने वाले हैं, और बाबा ही लाइट माइट स्वरूप है। हम बच्चे भी शिव बाबा के संतान होने के नाते मास्टर ज्ञान सूर्य हैं। हमने भी शिव बाबा से ज्ञान की लाइट और माइट प्राप्त की है। ज्ञान की लाइट अर्थात समझ, बुद्धि की स्पष्टता, और ज्ञान माइट है माना समर्थी। जो हमने समझा है, जिस रीति से हमने ज्ञान को समझा है, उसे धारण करने की शक्ति, उसे धारण करने की समर्थी, उसी को ही कहा जाता है ज्ञान लाइट भी है और माइट भी है। और शिव बाबा संपूर्ण सृष्टि का आधार मूर्त और उद्धार मूर्त इसलिए है क्योंकि बाबा उस ज्ञान की लाइट और माइट को संपूर्ण सृष्टि पर देते हैं। तो बाबा भी हमको कहते हैं कि मास्टर ज्ञान सूर्य वही है जो ज्ञान की लाइट और माइट अन्य लोगों को दे। यही मास्टर ज्ञान सूर्य का कर्तव्य भी है और इसी को ही सच्चे सेवाधारी कहेंगे। परंतु ज्ञान की लाइट और माइट कैसे देंगे, किसको देंगे? जिस तरह सूर्य को ये सोचना नहीं पड़ता कि मैं अपनी लाइट और माइट किसको दूं, किसको न दूं, कैसे दूं, नहीं, सूर्य बिल्कुल प्रकाशित रूप में सदा निरंतर प्रकाश अपना देते रहते हैं, अपनी ऊर्जा, अपनी शक्ति निरंतर देते रहते हैं और जिसको भी लेना है वो यथाशक्ति सूर्य से लेते रहते हैं, क्योंकि सूर्य प्रकाश स्वरूप है, शक्ति स्वरूप है। उसी तरह हमें भी मास्टर ज्ञान सूर्य बनना है तो ज्ञान के लाइट और माइट के स्वरूप बनना होगा। ज्ञान के लाइट माइट स्वरूप माना निरंतर समझ को, ज्ञान को देते रहना है अपने स्मृति से, अपने संकल्पों से, वाणी से, कर्मों से, व्यवहार से। अपने अंदर की समर्थी को, शक्ति को निरंतर देते रहना है। जब हम इस प्रकार स्वरूप बनेंगे तो हमारे संबंध संपर्क में आने वाली आत्माओं को ऑटोमेटिकली हमसे लाइट माइट मिलती रहेगी। ऐसे नहीं कि आज मैंने लाइट दी, कल मैंने माइट दी, आज मैंने कुछ नहीं दिया। नहीं, निरंतर हम देते रहे स्वरूप बन करके, इसी को ही कहा जाता है सच्चे सेवाधारी। ओम शांति।